फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए आज की वीडियो में क्या लेके आए हूँ आप लोगों के लिए। तो देखिए ये महाराष्ट्र का जो है फार्मासिस्ट एग्जाम के जो फार्मेसी ऑफिसर के जो क्वेश्चन पेपर है उसमें हमने एक पेपर डिस्कस किया था ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी का, जो 2021 में कंडक्ट हुआ था। तो दो, 2021 में ही जो है आपका अक्टूबर में, ओके, अक्टूबर में भी एग्ज़ाम हुआ था और ये 24 अक्टूबर को हुआ था, ठीक है, 24 अक्टूबर 2021 का ये पेपर है। तो इसमें फार्मेसी के 40 क्वेश्चंस हैं, तो इनको देख लेते हैं कैसे क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ओके, 40 हमने प्रोवाइड करा दिया आपको जो आ, एक पेपर, अब ये दूसरे पेपर के 40 क्वेश्चंस इसमें मैं आपको लिख के आई हूँ। ओके, देख लीजिए कैसे क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं, एक्सप्लेनेशन के साथ में क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेके आए हूँ। सभी जो आपके फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है, फार्मासिस्ट के एग्जाम है, government pharmacist exam जितने भी है सभी के लिए जो है इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो किसी भी फार्मा एग्जाम्स के प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। देखिए क्वेश्चन हमारा, chemical changes of drug in the living body are referred to as. Okay, तो ड्रग जो केमिकल चेंजेस होते हैं ड्रग के बॉडी में उन्हें क्या कहेंगे? बायो ट्रांसफॉर्मेशन कहेंगे, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, रेडिएशन। देखिए chemical changes of drug in the living body, तो देखिए रेडिएशन तो होगा नहीं, है ना, और ये जो है एब्जॉर्प्शन भी नहीं होगा, तो ये होता है आपका बायो ट्रांसफॉर्मेशन होता है। ओके, तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन में हमने देखा था जो ड्रग का जो केमिकली ड्रग चेंज जो होती है, ठीक है, ड्रग का जो क्या होता है process of physical, chemical and biochemical alteration of drug in the body. Previous question में एक क्वेश्चन में हमने इसकी ये डेफिनेशन देखी थी, तो देखिए लगभग वही है, बस थोड़ा सा चेंज करा हुआ है, ठीक है। तो chemical change of drug in the living body are rendered to as, तो इसे बायो ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं, तो मैंने आपको इसके बारे में बता दिया था, है ना। तो बायो ट्रांसफॉर्मेशन में देखिए ड्रग का एक्टिवेशन हो सकता है, प्रो ड्रग होती है, प्रो ड्रग से क्या बन जाती है, एक्टिव ड्रग बन जाता है, तो ड्रग का एक्टिवेशन हो गया। ड्रग का इनएक्टिवेशन भी हो सकता है और एक्टिव ड्रग से जो है एक्टिव मेटाबोलाइट भी बनता है। इसका एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए और फेज वन फेज टू रिएक्शंस के बारे में भी। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन देखिए, सेंट्रली एक्टिंग मसल रिलैक्सेंट। तो सेंट्रली एक्टिंग देखिए जो आपके स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट है, स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट जो है, स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट, उसके क्लासिफिकेशन से सिंपल क्वेश्चन है ये। देखिए जो स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट्स होते हैं आपके, एक तो होते हैं peripherally acting skeletal muscle relaxant होते हैं, peripherally acting skeletal muscle relaxant होते हैं, और एक होता है सेंट्रली एक्टिंग होते हैं। तो आपसे सेंट्रली एक्टिंग का पूछा है, ओके, और एक होते हैं पेरिफेरली एक्टिंग, दो टाइप के होते हैं। तो देखिए आप ये ऑप्शंस देखिए, हेलोथेन, देखिए हेलोथेन तो स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट्स में आता ही नहीं है, क्योंकि ये किस में आता है, जनरल एनेस्थेटिक्स में आता है। जब हम जनरल एनेस्थेटिक्स के बारे में पढ़ते हैं तो जनरल एनेस्थेटिक्स में हमारे एक तो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक्स होते हैं और एक इंट्रावीनस होते हैं। तो इनहेलेशनल जो एनेस्थेटिक्स होते हैं ना, उसमें हमारा एक तो गैसेस में नाइट्रस ऑक्साइड होता है, वोलेटाइल लिक्विड्स जो होते हैं ना उसमें ether, halothane, enflurane, isoflurane, sevoflurane, desflurane, ये सब आते हैं ना। तो ये तो हमारा किस में आ गया, वोलेटाइल लिक्विड्स वाला जो इनहेलेशनल एनेस्थेटिक है उसमें हमारा तो हेलोथेन आता है, तो ये तो कट ही जाएगा ऑप्शन। फिर देखिए सक्सिनाइल कोलिन दिया है, देखिए सक्सिनाइल कोलिन आता स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट्स में ही है, बट ये जो है सेंट्रली एक्टिंग में ना आके ये पेरिफेरली एक्टिंग जो स्केलेटल मसल रिलैक्सेंट्स होते हैं, ओके, पेरिफेरली एक्टिंग जो स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट होते हैं ना, उसमें आपका सक्सिनाइल कोलिन आएगा और उसी में ही हमारा डी ट्यूबोक्यूरारिन भी आएगा। देखिए जो peripherally acting skeletal muscle relaxants होते हैं उसमें देखिए एक तो आपके होते हैं न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं और एक क्या होते हैं डायरेक्टली एक्टिंग एजेंट्स होते हैं। तो न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट्स जो होते हैं इसमें एक तो देखिए क्या होते हैं नॉन डिपोलराइजिंग ब्लॉकर्स होते हैं, क्या होते हैं नॉन डिपोलराइजिंग या कॉम्पिटेटिव ब्लॉकर्स भी बोल सकते हैं, और एक क्या होते हैं डीपोलराइजिंग ब्लॉकर्स होते हैं। एक तो नॉन डीपोलराइजिंग होते हैं, एक डीपोलराइजिंग। तो जो आपके हैं डीपोलराइजिंग ब्लॉकर्स है, डीपोलराइजिंग में सक्सिनाइल कोलिन आएगा। सक्सिनाइल कोलिन क्या होता है डीपोलराइजिंग ब्लॉकर्स में आता है, ओके। और जो नॉन डीपोलराइजिंग ब्लॉकर होते हैं, कॉम्पिटेटिव ब्लॉकर्स होते हैं, उसमें हमारा डी ट्यूबोक्यूरारिन आ जाएगा, ओके। डी ट्यूबोक्यूरारिन जो होता है लॉन्ग एक्टिंग होता है, और ये भी याद रखना। तो ये तो हमारे किसके बारे में हो गए, peripherally acting skeletal muscle relaxants में आएगी, ओके। तो सेंट्रली एक्टिंग में ये दोनों, ये तीनों ऑप्शन कट गए, तो हमारा बचा क्या ऑप्शन डी, मिफनासिन जो है centrally acting skeletal muscle relaxants में आएगा। आंसर आपका ऑप्शन डी हो गया, ओके। एक बारी जो centrally acting skeletal muscle relaxants मैंने लिखे हुए देख लीजिए। मिफनासिन कंजीनर्स में मिफनासिन आता है जो आपको ऑप्शंस में दिया था, कैरिसोप्रोडोल आता है, क्लोरजोक्साजोन आ जाएगा, क्लोरमीजानोन आ जाएगा, methocarbamol. These all are mephenesin congeners which comes under centrally acting skeletal muscles relaxants, okay. आपके बेंजोडायजेपिन्स में डायजेपाम एंड अदर्स आते हैं, गाबा डेरिवेटिव में बैक्लोफन आता है, सेंट्रल अल्फा टू एगोनिस्ट में टिजानिडीन आता है। These all are centrally acting, okay. Next question देखिए आपका है, which among the following is an anti filarial drug. Anti filarial drug कौन सा है फिलेरियासिस में जिसको यूज करेंगे, है ना। देखिए ऑप्शंस, डीडीएस, डीडीएस का मतलब क्या समझ आ रहा है हमें, di amino diphenyl sulphone, that is dapsone. तो डैप्सोन एंटीफिलेरियल ड्रग है क्या? बिल्कुल नहीं है। डैप्सोन को तो हम किस में यूज करते हैं, लेप्रोसी में यूज करते हैं, है ना। लेप्रोसी में डैप्सोन यूज होता है। लेप्रोसी का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है, ओके, जो क्या होता है एसिड फास्ट बैक्टीरिया होता है। इसके लिए जील नीलसन स्टेनिंग आप लोग पढ़ते हैं ना, तो ये तो हमारा नहीं होगा डैप्सोन। अभी देखिए P A S para amino salicylic acid, D E C di ethyl carbamazine, जो आपका आंसर हो जाएगा फिलेरियासिस के लिए drug of choice di ethyl carbamazine होता है। फिलेरियासिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, वुचेरेरिया बैंक्रोफ्टी होता है, ओके। तो ये क्या है, फिलेरियासिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म भी आप लोगों से पूछते हैं, वुचेरेरिया बैंक्रोफ्टी होता है। तो ड्रग ऑफ चॉइस फिलेरियासिस के लिए आपकी होती है डाई इथाइल कार्बामाजीन होती है। डाई इथाइल कार्बामाजीन को एंटी फिलेरियल ड्रग भी कहेंगे, ओके।
आपका आंसर ऑप्शन सी हो गया। बाकी आपको ऑप्शंस में आइसोनियाजिड मिला। I N H का मतलब क्या है? I N H का मतलब है हमारा आइसोनियाजिड। ओके, जो आपकी आइसोनियाजिड कहाँ पर यूज होती है बताइए? आइसोनियाजिड जो होती है कहाँ पढ़ते हो इसको? जो हमारी एंटी टीबी ड्रग होती है, एंटी टीबी ड्रग में फर्स्ट लाइन जो एंटी टीबी ड्रग्स होती है उसमें आपकी आइसोनियाजिड आती है। माइकोलिक एसिड की सिंथेसिस को इनहिबिट करा देती है ये। ओके, तो आपका आंसर क्या हो गया? Option C. नेक्स्ट है affinity is a measure of, तो एफिनिटी का मतलब क्या होता है? देखिए एक एफिनिटी होती है, एक इंट्रिंसिक एक्टिविटी होती है ना, तो आपसे एफिनिटी पूछा है। देखिए drugs binding to plasma protein, तो प्लाज्मा प्रोटीन से ड्रग की binding, inhibiting potency of drug, drug binding to a receptor, bioavailability of a drug. देखिए एफिनिटी क्या होता है? ड्रग की रिसेप्टर से बाइंड करने की एबिलिटी होती है, उसी को एफिनिटी कहते हैं। Drug binding to a receptor. Okay, option आपका सी राइट हो जाएगा। देखिए एफिनिटी का मतलब है ability of a drug to combine with the receptor. एक होती है इंट्रिंसिक एक्टिविटी, उसका मतलब होता है ability of drug to activate और induce conformational change in the receptor. Intrinsic activity होती है जीरो से वन होती है। तो एगोनिस्ट, ये भी क्वेश्चन आता है, एगोनिस्ट जो होते हैं उनकी देखिए एफिनिटी भी होती है और इंट्रिंसिक एक्टिविटी मैक्सिमम होती है। एगोनिस्ट के बारे में क्या याद रखेंगे, इनमें एफिनिटी है और मैक्सिमम इंट्रिंसिक एक्टिविटी है, इंट्रिंसिक एक्टिविटी वन होती है। एंटागनिस्ट में एफिनिटी तो है बट इंट्रिंसिक एक्टिविटी इनकी जीरो होती है। ओके, तो रिसेप्टर से बाइंड तो करेंगे पर कोई एक्शन प्रोड्यूस नहीं कराते ना एंटागनिस्ट। पार्शियल एगोनिस्ट क्या है, have affinity but intrinsic activity इनकी माइनस में होती है, माइनस वन हो जाती है। ओके, तो ये तीनों आपने याद रखने हैं। Next, Stevenson Johnson syndrome is the most common adverse effect associated with one of the following category of drug. तो स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम है आपका कौन सी कैटेगरी की ड्रग में आपको, मतलब कौन सी क्लास की ड्रग है, कौन सी ड्रग है जिसका एडवर्स इफेक्ट है, मोस्ट कॉमन एडवर्स इफेक्ट आपका स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम करा देती है ये ड्रग। देखिए सल्फोनामाइड दिया आपको, टेट्रासाइक्लिन दिया, मैक्रोलाइड या पेनिसिलिन। देखिए आपके सल्फोनामाइड के एडवर्स इफेक्ट में आपको देखने को मिलता है स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम करा देती है, आपका आंसर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। बाकी टेट्रासाइक्लिन जो आपकी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक में आती है, बैक्टीरियोस्टैटिक होती है, है ना। मैक्रोलाइड्स जो है आपकी जैसे इरिथ्रोमाइसिन, ये मैक्रोलाइड्स में आती है, पेनिसिलिन आपकी बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में आती है। तो हमारा आंसर सल्फोनामाइड हो गया। सल्फोनामाइड के एडवर्स इफेक्ट में देखिए स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम काफी इंपॉर्टेंट है, क्रिस्टल यूरिया भी कोज करा देती है, एक्सफोलिएटिव डर्मेटाइटिस करा देती है, कर्निक्टेरस कराती है, हीमोलिसिस कराती है। ये सारे हमारे सल्फोनामाइड के एडवर्स इफेक्ट है।
अलग अलग एग्जाम में अलग अलग से पूछे हुए। क्रिस्टल यूरिया का भी एक एग्जाम में आया हुआ है, स्टीवेंसन जॉनसन सिंड्रोम वाला आया हुआ है, कर्निक्टेरस वाला, हीमोलिसिस, सारे पूछे हुए, सारे इंपॉर्टेंट एडवर्स इफेक्ट है जो यहाँ पर मैंने लिखे हैं। ओके, नेक्स्ट है when was drug and cosmetic act passed. तो देखिए एक्ट और उनके ईयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको बता रखा है एक्ट और उनके ईयर्स जो है आपको याद होने चाहिए ना, कौन सा एक्ट कौन से ईयर में जो है पास हुआ। देखिए आपसे पूछे ड्रग एंड कॉस्मेटिक है, देखिए ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट जो है 1940 का है, 1940 में पास हुआ और इसके रूल्स कब आए 1945 में। तो आपसे तो पूछा कब पास हुआ, तो 1940 आपको एक ही ऑप्शन में मिला है, ऑप्शन ए। तो देखिए इसमें डेट भी दी हुई है, तो टेंथ अप्रैल 1940 है। ओके, टेंथ अप्रैल 1940 में एक्ट पास हुआ और जो इसके रूल्स हैं ये 1945 में आए हैं। ओके, तो बाकी देखिए और एक बार एक्ट एक आध रिवाइज करा दूँ मैं आपको। 1919 में कौन सा एक्ट पढ़ते हो, पॉइजन एक्ट पढ़ते हो ना, पॉइजन एक्ट कब है, 1919 में है। और आपका जो पेटेंट एक्ट, एक्ट पढ़ते हो, पेटेंट एक्ट वो कब का है, 1970 पढ़ते हैं पेटेंट एक्ट के लिए, है ना। और एक हमने देखा था डीपीसी और ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर, वो आपका देखा था आपने 1995 का, अभी लेटेस्ट भी आ चुका है ये। ओके, और जो आपके 1948 में कौन कौन से एक्ट है आपका, एक तो फार्मेसी एक्ट है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं फार्मेसी एक्ट है, और एक फैक्ट्री एक्ट होता है और एक मिनिमम वेजेस एक्ट होता है, ये आपके हैं 1948 के एक्ट। ओके, और देख लीजिए drug and magic remedies act है, वो आपका 1954 का, drug and magic remedies act. Okay, ये कब का है, 1954 का। और मैं जो medical termination of pregnancy act है 1971 का है और इसके रूल्स 1975 में आए थे। एक्ट कब पास हुआ 1971 में, कौन सा, medical termination of pregnancy act. Okay, और एनडीपीएस एक्ट है वो कब का है, एनडीपीएस 1985। ओके, तो जो एक्ट है और उनके ईयर है और बहुत से बच गए, वो आप रिवाइज कर लेना कि इसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। तो हमारा आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट है phenobarbitone is dash acting barbiturate. Phenobarbitone जो है कौन से टाइप का जो है बार्बिचुरेट है, लॉन्ग एक्टिंग है, शॉर्ट एक्टिंग है, इंटरमीडिएट है या अल्ट्रा शॉर्ट है। देखिए लॉन्ग एक्टिंग में हमारा आता है phenobarbitone, answer is option A. Long acting में फिनोबार्बिटोन आता है। शॉर्ट एक्टिंग जो होते हैं ना उसमें एक तो आपका पेंटोबार्बिटोन आता है, है ना, पेंटोबार्बिटोन आ जाएगा, एक सीकोबार्बिटोन आ जाएगा। इंटरमीडिएट एक्टिंग में आपका एमोबार्बिटोन आ जाएगा। अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग में दो कॉमन एग्जांपल पढ़ते हो, कौन कौन से, थायोपेंटोन और मिथोएक्सिटोन, ये बहुत बार एग्जाम में आते हैं, थायोपेंटोन और methohexitone, these are ultra short acting barbiturate, याद रखना है इनका। ओके, तो फिनोबार्बिटोन आपका लॉन्ग एक्टिंग बार्बिचुरेट में आ जाएगा, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है atropine is the ester of, तो एट्रोपिन जो है ये एक एस्टर होता है, किस किस का, tropine and mandelic acid, tropic acid and salicylic acid, tropine and tropic acid, tropine and Salicylic acid. देखिए ट्रोपिन तो होता ही है, साथ में ट्रॉपिक एसिड होता है। Tropine is the ester of tropine and tropic acid. Okay, next question देखिए, anti leprotic action of dapsone is due to mainly effect on. Dapsone जो है मैंने आपको बताया di amino diphenyl sulphone, diphenyl sulphone होता है, लेप्रोसी में इसको डैप्सोन को यूज करते हैं। ओके, तो डैप्सोन जो है एंटी लेप्रोटिक है, पता है हमें। एंटी लेप्रोटिक एक्शन का मैकेनिज्म पूछा है, कैसे काम करता है, मेनली इफेक्ट किस पे इफेक्ट करता है। देखिए inhibition of folate synthesis, calcium channel, देखिए कैल्शियम चैनल ब्लॉकर नहीं होता इसमें, तो आपके निफेडिपिन, डिल्टियाजेम, विरापामिल ये सब आते हैं ना। डीएनए सिंथेसिस या फैगोसाइटोसिस। देखिए डैप्सोन जो कैसे काम करेगा, ये क्या करेगा, इनिबिशन करेगा किसका, फोलेट सिंथेसिस को। आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। pharmacology से आपका मैकेनिज्म पे क्वेश्चन है, ड्रग के मैकेनिज्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में आपका जो है विरापामिल में फिनाइल अल्काइल अमीन डेरिवेटिव होता है, ध्यान रखना। निफेडिपिन डाइअमीनोपिरिडीन डेरिवेटिव होता है, डिल्टियाज़ेम बेंजोथायाजीपिन होता है। पूछ लेते हैं ये भी। जैसे in tablet manufacturing process mottling refers to, तो टेबलेट के डिफेक्ट से क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट टेबलेट के डिफेक्ट। देखिए मोटलिंग का मतलब होता है unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Mottling का मतलब क्या होता है, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Tablet break break into layers, देखिए एल से लेयर, एल से लैमिनेशन, तो टेबलेट्स जो लेयर्स में सेपरेट होती है that is known as lamination. Separation of tablet into two or more distinct layer is lamination. फिर development of crack in tablet, formation of wings, तो हमारा जो मोटलिंग हो जाएगा, unequal distribution of colour on the surface of tablet is known as mottling. Okay, option A आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, schedule H of the drug and cosmetic act 1945 contain, तो शेड्यूल्स के ऊपर क्वेश्चन तो बनना ही है। शेड्यूल एच में आपकी सिंपल प्रिस्क्रिप्शन ड्रग के लिए आप शेड्यूल एच पढ़ते हो ना। देखिए एंटीबायोटिक एंड एंटीहिस्टामिनिक दिया है, वैक्सीन एंड सिरा दिया है, बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स दिया है, drug to be sold only on the prescription of registered medical practitioner. तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। शेड्यूल एच जो होता है ये किसके लिए होता है, drug to be sold on the prescription of registered medical practitioner. Prescription drug के लिए आपका शेड्यूल एच आप लोग पढ़ते हैं। Okay, biological and special products के लिए कौन सा शेड्यूल पढ़ते हो आप लोग? बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स के लिए जो होता है हमारा कौन सा शेड्यूल आता है बताइए? बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स के लिए हमारा शेड्यूल सी आता है, बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स के लिए। ओके, बाकी शेड्यूल वी किसके लिए होता है? Standards for patent and proprietary medicine, V P P से मैं आपको याद कराती हूँ। शेड्यूल डब्ल्यू किसके लिए होता है? List of generic drug, generic drug के लिए शेड्यूल डब्ल्यू आता है, है ना। और जो है schedule S standards for cosmetics होता है, और स्टैंडर्ड्स फॉर डिसइंफेक्टेंट फ्लूइड होता है, R standards for mechanical contraceptives होता है। तो शेड्यूल्स का वीडियो अपलोड करा हुआ है, वहाँ से आप लोग इसको रिवाइज कर लेना शेड्यूल्स को। जैसा histamine concentration is highest in, तो हिस्टामिन जो है, जो हिस्टिडीन अमीनो एसिड के डिकार्बोक्सिलेशन से बनता है ना ये, हिस्टामिन, तो कह रहे हैं हिस्टामिन की कंसंट्रेशन हाईएस्ट होती है कहाँ पर? देखिए मास्ट सेल, यह है सिम्फोलाइट्स, एडिपोलाइट्स, बीटा सेल, तो मास्ट सेल हो जाएगा, हाईएस्ट होती है कहाँ पर? मास्ट सेल में। ओके, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। हिस्टामिन जो होता है हिस्टिडिन अमीनो एसिड से बनता है, हिस्टिडिन जो आपका imidazole ring containing amino acid है, इसके लिए हमने पोलिस टेस्ट पढ़ा था, याद है पोलिस टेस्ट है ना, किसके लिए पढ़ा था? Imidazole ring containing amino acid, जिसमें आपका हिस्टिडिन आया था, वही हिस्टिडिन है। तो हिस्टिडिन जो अमीनो एसिड होता है इसका होता है क्या? डीकार्बोक्सिलेशन। डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम काम करेगा, डीकार्बोक्सिलेशन होगा तो क्या बनेगा आपका? हिस्टामिन बनेगा। तो हिस्टामिन का क्वेश्चन बनता है कौन से अमीनो एसिड से बनता है ये? तो आपका हिस्टिडिन अमीनो एसिड से बनता है। ओके, तो मास्ट सेल जो होती है इसमें कंसंट्रेशन हाईएस्ट होती है हिस्टामिन की। ओके, और हिस्टामिन क्या है? बीटा इमिडाजोलाइल इथाइलामिन डेरिवेटिव होता है, synthesize locally from amino acid histidine. Okay, next question देखिए, identify anti histaminic drug with additional serotonin block. देखिए ये ड्रग जो है एंटी हिस्टामिनिक है, ओके, साथ में सीरोटोनिन को ब्लॉक करिए, five H T, five hydroxy tryptamine, serotonin जो होता है इसी को भी क्या करती है? ब्लॉक करती है। और गुड एपेटाइट स्टिमुलेंट, मतलब कि ये एपेटाइट को, भूख को भी बढ़ाती है। कौन सी है ये ड्रग बताइए? देखिए रेंटिडीन, तो रेंटिडीन जो है आपका एच टू ब्लॉकर होता है, है ना, सिमेटिडीन भी एच टू ब्लॉकर है, तो ये तो नहीं होगा, इनका तो कोई सीरोटोनिन के ब्लॉकेज से मतलब ही नहीं है। बाकी क्लोरफेनाइरामिन दिया, सिप्रोहेप्टाडिन, तो आपके आंसर क्या है? ऑप्शन ए सिप्रोहेप्टाडिन जो होती है ये क्या एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है, एडिशनल सीरोटोनिन रिसेप्टर ब्लॉक करेगी and good appetite stimulant property भी रखती है हमारी सिप्रोहेप्टाडिन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Erythromycin antibiotic belong to which of the following class. तो इरिथ्रोमाइसिन जो है कौन सी क्लास की ड्रग है? देखिए erythromycin, roxithromycin, clarithromycin, azithromycin, spiramycin. तो ये माइसिन माइसिन वाली इरिथ्रोमाइसिन किस में आ गई आपकी? मैक्रोलाइड्स में आती है। मैक्रोलाइड्स बैक्टीरियोस्टैटिक होती है, मैक्रोलाइड्स प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है मैक्रोलाइड्स। और मैक्रोलाइड्स में आपकी erythromycin, clarithromycin, roxithromycin, azithromycin, spiramycin, ये सब आपकी है मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स। ओके, याद रहेगा। अभी जो है ऑप्शन में आपको जो है मैक्रोलाइड दिया है ऑप्शन सी में। बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स और कार्बापिनम्स, मोनोबैक्टम। एमिनोग्लाइकोसाइड्स में स्ट्रेप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन, कैनामाइसिन, है ना, ये सब आपकी जो है अमीनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स में आती है। ओके, तो आंसर आपका ऑप्शन सी हो गया। देखिए मैक्रोलाइड्स में ये मैंने आपको बता दिया, erythromycin, clarithromycin, roxithro, azithro, spiramycin. Beta lactam antibiotic में पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स, मोनोबैक्टम, कार्बापिनम्स। देखिए मोनोबैक्टम मतलब कि एक ही इसमें रिंग होती है, इसका एस्ट्रियोनाम जो है इसका एग्जाम्पल आता है एस्ट्रियोनाम।
कार्बापीनम्स में आपका इमिपिनम, मीरोपिनम, फिरोपिनम आता है। अब आपके अमीनोग्लाइकोसाइड में कौन कौन सी आती है? अमीनोग्लाइकोसाइड में तो सिस्टमिक होती है, एक टॉपिकल होती है। सिस्टमिक अमीनोग्लाइकोसाइड्स में streptomycin, gentamicin, kanamycin, tobramycin, amikacin, sisomicin, netilmicin. और जो टॉपिकल अमीनोग्लाइकोसाइड है इसमें दो ड्रग आते हैं, कौन कौन सी? Framycetin and neomycin. Okay, next question देखते हैं। On a product the label states protect from light. ठीक है, एक प्रोडक्ट पे लिखा हुआ है कि इसको लाइट से प्रोटेक्ट करना है। Which type of degradation does the product undergo, तो इसको जो है कौन से टाइप का डिग्रेडेशन हो सकता है कि इसको जो प्रोटेक्ट करना लाइट से। लाइट क्या डिग्रेडेशन करा देगी? देखिए कार्बोक्सिलेशन कराएगी, डीकार्बोक्सिलेशन, हाइड्रोलिसिस, ऑक्सीडेशन। तो लाइट से क्या होता है, ये ऑक्सीडेशन हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी राइट हो जाएगा। Okay, next drug that decrease the activity of another drug. एक ड्रग जो दूसरी ड्रग की एक्टिविटी को ही क्या करा रही है, डिक्रीज करा रही है, that is known as antagonist. Okay, option B right हो जाए। Next economic order quantity aims at minimising, तो ई ओ क्यू फुल फॉर्म भी पूछते हैं, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। तो इसमें क्या जो है मिनिमाइज करना होता है। देखिए इसमें कैरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट दोनों ही मिनिमाइज करने होते हैं, बाकी सप्लायर प्राइस ऐसा कुछ नहीं है। ऑप्शन आपका थ्री हो जाएगा, both, both carrying cost and ordering cost दोनों को मिनिमाइज करना होता है इसमें E O Q economic order जो है क्वांटिटी में। नेक्स्ट है एबीसी एनालिसिस बेस्ड ऑन, तो एबीसी एनालिसिस किस पे बेस्ड है? एबीसी एनालिसिस देखिए unit price material, consumption value of material, storage value of material, all. तो किस पे बेस्ड होता है ABC analysis? Consumption value of material पे जो है बेस होता है एबीसी एनालिसिस। ओके, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन जो है टू हो जाएगा, consumption value of material. Okay, इसकी फुल फॉर्म भी कई बार पूछते हैं, एबीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? Always always better control. Okay, ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कैलामाइन इज, तो कैलामाइन क्या है ये बताना है आप लोगों ने। Zinc oxide with zinc sulphate, zinc oxide with small proportion of ferric oxide, zinc oxide with small proportion of titanium dioxide या सिलिकॉन पॉलीमर। तो कैलामाइन क्या होता है? Zinc oxide with small proportion of ferric oxide होता है, और जो कैलामाइन का पिंक कलर होता है वो होता है due to the presence of ferric oxide. Answer आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है hormones release from neurohypophysis are. Neurohypophysis का मतलब है पोस्टीरियर पिट्यूटरी। क्या है? पोस्टीरियर पिट्यूटरी के हार्मोन्स आपसे पूछे हैं। प्रोलैक्टिन रिलीजिंग हार्मोन, देखिए रिलीजिंग हार्मोन जो होते हैं ना, रिलीजिंग या रिलीजिंग इनहिबिटरी, तो ये आपके हाइपोथैलेमस से सिक्रेट होते हैं। ओके, तो ये पिट्यूटरी से सिक्रेट ही नहीं होती है। तो prolactin releasing hormone, growth hormone, तो ग्रोथ हार्मोन तो आपका है पिट्यूटरी का, लेकिन एंटीरियर एडिनोहाइपोफाइसिस एंटीरियर लोब का।
Follicle releasing hormone and growth hormone, तो वही रिलीजिंग हार्मोन आपका जो है पिट्यूटरी का नहीं होता, हाइपोथैलेमस में आता है, और ग्रोथ हार्मोन आपका वही हो जाएगा एंटीरियर लोब पिट्यूटरी का। थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, प्रोलैक्टिन या ऑक्सीटोसिन एंड एडीएच। तो आपके जो है न्यूरो हाइपोफाइसिस से जो है रिलीज होंगे वो आपके हैं oxytocin and ADH, that is vasopressin. Okay, next function of central drug laboratory. Central drug laboratory का फंक्शन बताइए। To analyse the sample of drug और cosmetic, to issue loan licence, to issue repacking licence, to issue manufacturing licence. C D L central drug laboratory, पहले तो ये बताइए है कहाँ पर ये सेंट्रल ड्रग लैबोरेटरी कहाँ पर है? कोलकाता। इसका जो फंक्शन बताइए, to analyse the sample of drug and cosmetics, ध्यान रखना option A. Okay, next which of the following insulin preparation has longest duration of action. Insulin की प्रेपरेशंस का लॉन्गेस्ट एक्शन बताइए कौन सी का है? सेमिलेंटे, प्रोटामिन जिंक, लेंटे, आइसोफिन। तो ये देखिए आपकी प्रोटामिन जिंक इंसुलिन तो उसका लॉन्गेस्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है प्रोटामिन जिंक इंसुलिन का। ओके, देखिए इंसुलिन की प्रेपरेशन रिवाइज कर लीजिए। फास्ट एक्टिंग, रैपिड एक्टिंग या अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग में तीन याद करिए, लिस्प्रो, एस्पार्ट, ग्लूलिसाइन। शॉर्ट एक्टिंग में रेगुलर इंसुलिन या सोल्यूबल इंसुलिन। इंटरमीडिएट में एनपीएच आता है और एक इंसुलिन जिंक सस्पेंशन और लेंटे, और एनपीएच मतलब न्यूट्रल प्रोटामिन होस्टोन आता है या फिर आइसोफिन इंसुलिन। लॉन्ग एक्टिंग में देखिए प्रोटामिन जिंक इंसुलिन आपको ऑप्शन में मिला, detemir, degludec, glargine, these are all are preparations of insulin. Okay, next question, anti microbial action of penicillin is due to its effect on. Penicillin आपकी बीटा लैक्टम एंटीबायोटिक में आती है, तो कहाँ पर अपना इफेक्ट शो करती है कि cell wall synthesis, protein synthesis, DNA synthesis, cell membrane. तो जो पेनिसिलिन होती है सेल वॉल की सिंथेसिस को इनहिबिट कराती है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। सेल वॉल पे एक्ट करती है पेनिसिलिन, सिफालोस्पोरिन, वैनकोमाइसिन, बैसिट्रासिन, तो ये सारी सेल वॉल पे एक्ट करती है, ऑप्शन आपका ए राइट हो जाएगा। ओके, देखिए कुछ लिखा हुआ है मैंने, जो प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं वो कौन सी है, सेल वॉल पे कौन सी एक्ट करेगी ना, सेल मेम्ब्रेन पे कौन सी एक्ट करेगी। देखिए प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करती है कौन कौन सी ड्रग, एक तो आपकी ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक जिसमें आपकी टेट्रासाइक्लिन और क्लोरमफेनिकोल आती है। फिर आपकी मैक्रोलाइड्स, जैसा अभी मैंने आपको बताया था, मैक्रोलाइड्स में आपके जो है इरिथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, रॉक्सिथ्रोमाइसिन है ना, लिनकोसमाइड्स होती है, लिनेजोलिड होते हैं, अमीनोग्लाइकोसाइड्स होते हैं। ये these all are protein synthesis inhibitors. Okay, इसमें से बैक्टीरियोस्टैटिक कौन सी होती है, tetracycline, chloramphenicol, both are bacteriostatic, याद रखना बैक्टीरियोस्टैटिक है टेट्रासाइक्लिन, क्लोरमफेनिकोल बैक्टीरियोस्टैटिक होती है। आपके देखिए मैक्रोलाइड्स जो है ये भी बैक्टीरियोस्टैटिक होती है, और आपकी जो है एमिनोग्लाइकोसाइड्स जो होते हैं बैक्टीरिसाइडल होती है, पेनिसिलिन भी बैक्टीरिसाइडल होती है। तो देखिए इस टाइप से भी क्वेश्चन आता है, कौन सी बैक्टीरियोस्टैटिक है कौन सी बैक्टीरिसाइडल है, तो आपने सारे देख लेना कौन सी स्टैटिक है कौन सी साइडल है। ओके, सेल वॉल पे कौन कौन सी एक्ट करती है, पेनिसिलिन, सिफालोस्पोरिन, बैसिट्रासिन, वैनकोमाइसिन, साइक्लोसिरिन, याद रखने हैं। ड्रग सेल मेम्ब्रेन पे एक्ट करेगी, colistin, tyrothricin, polymyxin B and amphotericin B.
इनहिबिट डीएनए गायरेज को इनहिबिट करेगी फ्लोरोक्विनोलोन्स, सिप्रोफ्लॉक्सिन, अदर्स। ये करते हैं फ्लोरोक्विनोलोन्स क्या करते हैं, डीएनए गायरेज पे एक्ट करेंगे, उसको इनहिबिट करेंगे। इंटरफेयर विद डीएनए फंक्शन से इंटरफेयर करेगी, रिफाम्पिन करेगी। दूसरी मेट्रोनिडाजोल जो एंटी अमीबिक ड्रग में पढ़ते हो, इमिडाजोल डेरिवेटिव होता है, नाइट्रो इमिडाजोल होता है ये। फिर आपका इंटरफेयर विद इंटरमीडिएट मेटाबॉलिज्म में sulphonamide, sulfones, para-aminosalicylic acid, PAS, trimethoprim, pyrimethamine, ethambutol. Next आपकी है इंटरफेयर विद डीएनए सिंथेसिस में एसिक्लोविर और जीडोव्यूडिन आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, pyridoxine is administered with isoniazid to minimise the. देखिए पायरिडोक्सिन देते हैं, मतलब कि पायरिडोक्सिन क्या है, विटामिन बी सिक्स को क्या बोलते हैं, पायरिडोक्सिन बोलते हैं। तो कह रहे हैं आइसोनियाजिड जो एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है, first line anti TB drug है, तो इसके साथ में पायरिडोक्सिन क्यों दे रहे हो, किसको मिनिमाइज करने के लिए देते हैं। देखिए आइसोनियाजिड जो है क्या करा देती है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी करा देती है, विटामिन बी सिक्स की डेफिशिएंसी करा देती है, जिसकी वजह से क्या होता है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है। तो आइसोनियाजिड जब किसी पेशेंट्स को देते हैं तो साथ में बी सिक्स देंगे to prevent the peripheral neuropathy को प्रिवेंट करने के लिए बी सिक्स देते हैं। आइसोनियाजिड के साथ में बी सिक्स को आपको क्या बोलते हो, पायरिडोक्सिन बोलते हो। ओके, तो आंसर क्या हो गया हमारा, किसको मिनिमाइज करते हैं, पेरिफेरल न्यूरोपैथी। देखिए एलर्जिक रिएक्शंस नहीं होगा, हिपैटोटॉक्सिटी नहीं होगा, न्यूरोटॉक्सिटी, नेफ्रो। देखिए न्यूरोटॉक्सिटी, पेरिफेरल न्यूरोपैथी है ये। ओके, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है phocomelia induced by thalidomide is. देखिए थैलिडोमाइड जो है ये टेराटोजेनिक ड्रग में आती है। Capacity of a drug to cause defect in the foetus is known as teratogenicity. Thalidomide जो है टेराटोजेनिक ड्रग में आते हैं, तो इनका टेराटोजेनिक इफेक्ट क्या देखने को मिलता है, फोकोमीलिया कोज करा देते हैं। फोकोमीलिया का मतलब है सील लाइक लिम्स। देखिए shortening of upper and lower limbs, तो यही आपका ऑप्शन ए ही राइट हो जाएगा। हाथ और पैर जो होते हैं ना वो शॉर्टनिंग हो जाते हैं, छोटे छोटे हो जाते हैं, है ना, सील लाइक लिम्स हो जाते हैं इसमें। बाकी patient is not able to see bright light, patient is not willing to enter dark room and none, तो आपका आंसर तो ऑप्शन ए हो गया। ओके, नेक्स्ट शेड्यूल पी के बारे में पूछा आप लोगों से, शेड्यूल पी किसके लिए है। देखिए शेड्यूल पी मैंने आपको बताया life period of drug, life period of drug के लिए हमारा कौन सा आता है, शेड्यूल पी आता है। और पैक साइज ऑफ ड्रग के लिए शेड्यूल पी वन आता है, पैक साइज ऑफ ड्रग के लिए। ओके, तो जो है आपका ऑप्थेल्मिक प्रेपरेशन के लिए schedule F F, F F O होता है ना, ऑप्थेल्मिक प्रेपरेशन के लिए है schedule F F. Okay, disinfectant fluid होता है ना उसके लिए शेड्यूल ओ होता है, कंफ्यूज नहीं होना, थोड़ा सा ध्यान से देख के पढ़ना है इसको। शेड्यूल पी जो है वो हमारा लाइफ पीरियड ऑफ ड्रग हो गया, ऑप्शन ए राइट हो गया। ओके, शेड्यूल्स एक्ट उनके ईयर। ओके, नेक्स्ट है example of schedule C drug. Schedule C में मैंने आपको बता रखा बायोलॉजिकल एंड स्पेशल प्रोडक्ट्स आते हैं, है ना, तो बेंजाइल पेनिसिलिन, सीरा, टॉक्सिन, अनन, तो क्या आएगा इसमें से, सीरा आते हैं ना, टॉक्सिन, बेंजाइल पेनिसिलिन, तो इसका आंसर आप लोग बताना कमेंट करके। Okay, next government opium factory situated at, तो गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री तो नीमच में है, और दूसरी कहाँ पर है? गाजीपुर में। ऑप्शन में क्या दिया आपको? गाजीपुर ही दिया है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। गवर्नमेंट ओपियम फैक्ट्री कहाँ पर है? गाजीपुर में। लखनऊ में क्या है? कोलकाता में क्या है? इज्जत नगर में। इज्जत नगर में इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है इज्जत नगर में। कोलकाता में सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी है। जो है लखनऊ में C D R I L central drug research institute है लखनऊ में, और सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट है कसौली में। Okay, next alcoholic preparations can be stored in the warehouse for a maximum period of three years. Maximum जो है थ्री इयर्स तक वो स्टोर कर सकते हैं अल्कोहलिक प्रेपरेशंस को। ऑप्शन आपका ए ही राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है coding of item help in. तो आइटम की जो कोडिंग करते हैं ना वो किस में हेल्प करती है? तो handling of store item, reduction of item, standardisation of drug या ऑल। देखिए किस में हेल्प करेगी? हैंडलिंग ऑफ स्टोर आइटम्स हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हार्टमैन सोल्यूशन क्या होता है? जो ये आपका है inorganic chemistry से क्वेश्चन है। तो हार्टमैन सोल्यूशन होता है, देखिए sodium lactate injection, ammonium chloride injection, compound sodium lactate या नन। तो ये होता है कंपाउंड सोडियम लैक्टेट जो होता है इंजेक्शन सोल्यूशन होता है Hartmann solution is compound sodium lactate solution. Next है which one of the is is radio opaque compound. Radio opaque compound कौन सा होता है? बेरियम सल्फेट। ऑप्शन देखिए, बेरियम सल्फेट आपको ऑप्शन बी में मिला है। तो बेरियम सल्फेट जो होता है B A S O four, barium meal भी इसको बोलते हैं। तो ये होता है रेडियो ओपेक कंपाउंड होता है, used in the examination, x-ray examination of gastrointestinal tract. Okay, next है centrally acting anti hypertensive. Anti hypertensive classification से क्वेश्चन है, तो उसमें आपका सेंट्रली एक्टिंग, जो सेंट्रल सिम्पैथोलिटिक्स पढ़ते हो ना, कौन से जो ड्रग पढ़ते हो उसमें क्लोनिडिन और मिथाइल डोपा है ना। तो देखिए आपको ऑप्शन में प्राजोसिन दिया, जो alpha one blocker, selective alpha one blocker में प्राजोसिन, जोसिन वाली ड्रग आती है, प्राजोसिन, डॉक्साजोसिन, टैम्सुलोसिन है ना, तो ये तो नहीं होगा। बाकी जो है सेंट्रली एक्टिंग एंटी हाइपरटेंसिव में आपका अल्फा मिथाइल डोपा हो जाएगा। ग्वांथेडीन जो होता है ये भी नहीं होगा। प्रोप्रानोलोल भी आपका जो है नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर में आता है, तो हमारा आंसर ऑप्शन बी हो गया। जैसे quinidine act as antiarrhythmic drug by, quinidine जो है ये एंटी अरिथमिक है। क्विनिडीन का मैंने आपको बता रखा है, सिनकोना जो होता है ना, सिनकोना क्विनोलिन अल्कलॉइड में सिनकोना पढ़ते हो ना, क्विनोलिन अल्कलॉइड्स में है ना, तो उसमें सिनकोना और कैम्प्टोथिका दो ही ड्रग आती है क्विनोलिन्स में। तो सिनकोना जो होता है ना, इसका सोर्स है cinchona calisaya, cinchona officinalis, cinchona ledgeriana, cinchona succirubra. इसमें सिनकोना इंडिका नहीं आता, ये भी ध्यान रखना है, है ना। और सिनकोना की फैमिली कौन सी बताइए आपको? रुबिएसी। और रुबिएसी किसकी बता रखी है? आईपीकैक की बता रखी है ना। अच्छा, तो देखिए क्विनिडीन जो है ये सिनकोना से मिल गया, ठीक है। तो देखिए सिनकोना देखिए क्विनीन भी बनता है, quinine, quinidine, cinchonine, cinchonidine. Quinine तो आपका सेरिब्रल मलेरिया के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होता है, मलेरिया में यूज कर लिया क्विनीन को। तो क्विनिडीन जो होता है वो एंटी अरिथमिक होता है। Class one A anti arrhythmic quinidine आता है। क्लास वन ए में क्यूपीडी से आपको बताती है quinidine, procainamide, disopyramide. Quinidine, procainamide, disopyramide class one A में आती है। तो क्लास वन में आपके सोडियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं, सोडियम चैनल को ब्लॉक कराते हैं, जो ब्लॉक कराएंगे, क्लास वन में सोडियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं। तो क्विनिडीन जो है कैसे काम कर रही है, तो अब समझ आया किसमें काम करेगी, कैल्शियम चैनल को ब्लॉक करेगी, बिल्कुल नहीं करेगी, बीटा ब्लॉकर भी नहीं है, सोडियम चैनल को ब्लॉक करेगी, बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी हो गया, है ना, ये हो गया आपका ऑप्शन सी। तो एंटी अरिथमिक का थोड़ा सा लिखा हुआ है, क्लासिफिकेशन देख लीजिए। क्लास वन में आपकी ड्रग्स आती है सोडियम चैनल को ब्लॉक कराती है, तो इसमें आपकी कौन class one A, class one B, class one C. Class one A में QPD, quinidine, procainamide, disopyramide. Class one B में lidocaine, mexiletine, tocainide, phenytoin. Class one C में एनकेनाइड, फ्लिकेनाइड, मॉरिसिजिन, प्रोपाफिनोन। फिर क्लास टू एजेंट्स आते हैं। क्लास टू में क्या होता है, beta blocker, conventional beta blockers आते हैं। तो इसमें कौन, ये क्या करते हैं, block the effect of catecholamine at the beta one adrenergic receptor, thereby decreasing sympathetic activity on heart. इस ऑप्शंस में propranolol, esmolol, sotalol. These agents particular use करते हैं किसमें, सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया में, they decrease conduction through AV node. Class three में आपके पोटेशियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं, है ना, ये क्या करते हैं, प्रोलोंग करते हैं रिपोलराइजेशन को। तो इसमें ड्रग पड़ते हैं amiodarone, bretylium, dofetilide, ibutilide. These are class three drug which are potassium channel blockers. Class four में आपके कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स आते हैं, विरापामिल, डिल्टियाज़ेम। आप पूछेंगे कौन सा कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है जो एंटी अरिथमिक है, तो विरापामिल, डिल्टियाज़ेम होते हैं। ओके, जैसे एंटी थायराइड ड्रग का क्वेश्चन आ गया, डिक्रीज करती है सिंथेसिस ऑफ थायरोक्सिन बाय, तो कह रहे हैं एंटी थायराइड ड्रग जो है ये थायरोक्सिन जो आपका हार्मोन है उसको क्या करती है, डिक्रीज करती है इसकी सिंथेसिस को। कैसे करेंगे, देखिए डिस्ट्रॉय करेंगे सेल्स को थायराइड ग्लैंड्स में, ऐसा नहीं करती। Interfere with the incorporation of iodine in thyroglobulin, बिल्कुल सही बात है, ये इंटरफेयर करती है with the incorporation of iodine into thyroglobulin, क्योंकि हमें पता है टी थ्री टी फोर हमारे जो थायराइड ग्लैंड के हार्मोन होते हैं, तो इनमें आयोडीन है, टी थ्री में तीन आयोडीन, टी फोर में चार आयोडीन है, ट्राई ट्राई आयोडोथायरोनिन, टेट्रा आयोडोथायरोनिन जो थायरोक्सिन होता है, तो आयोडीन प्रेजेंट होता है इनमें, है ना। तो क्या करती है ड्रग, ये जो है इनकॉर्पोरेट होता है ना जो आयोडीन यहाँ पर काम करेगी, interfere with the incorporation of iodine into thyroglobulin. Okay, बाकी decrease the availability of amino acid ऐसा नहीं होता, तो ऑल ऑफ द ऑल ऑफ का तो मतलब ही नहीं है, ऑप्शन आपका बी राइट हो गया। नेक्स्ट है therapeutic index is a ratio. Therapeutic index जो है किसका रेशो होता है, एल डी फिफ्टी और ई डी फिफ्टी का रेशो होता है, L D fifty by E D fifty, है ना, तो इसका रेशो होता है। तो रेशो किसका है, toxic dose and therapeutic dose, तो या फिर toxic dose and percent toxic dose, therapeutic dose and percent response and none. तो ये आपका होता है toxic dose and therapeutic dose का रेशियो होता है। ओके, जो आपका होता है थेरेप्यूटिक इंडेक्स, और किसको इंडिकेट करता है, सेफ्टी। ये क्वेश्चन भी आता है, किसको इंडिकेट, थेरेप्यूटिक इंडेक्स किसको इंडिकेट करेगा, सेफ्टी ऑफ ड्रग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, transport of drug against concentration gradient है। देखिए कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट ट्रांसपोर्ट हो रहा है। देखिए किसमें होगा, एक्टिव में, पैसिव में, फिल्ट्रेशन में, होल। तो ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट में होता है जिसमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, और जो ट्रांसपोर्ट होता है वो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है। हाई जो है लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की ओर होगा ना, तो हाई से लो में तो अलोंग हो जाएगा, अलोंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है हाई से लो, लो में, जो आपका पैसिव ट्रांसपोर्ट में देखने को मिलता है, कोई एनर्जी रिक्वायरमेंट होती नहीं है पैसिव में, जैसे आपकी ऑस्मोसिस हो गई है ना, ये पैसिव में आती है। बाकी जो पंप वगैरह होते हैं जैसे, तो ये आपके एक्टिव में आते हैं, तो उसमें एनर्जी की जो एटीपी की फॉर्म में एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो इसमें जो ट्रांसपोर्ट होता है अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, तो लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ होता है एक्टिव में, ध्यान रखना है। तो ऑप्शन ए हो गया, एक्टिव पैसिव ट्रांसपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Next oral anticoagulant act by antagonizing the action of. Oral anticoagulant जैसे कि हमने देखा था वॉरफेरिन, तो वॉरफेरिन कैसे काम करेगा, एंटागनाइज करेगा किसे, कैल्शियम आयन को, प्रोथ्रोम्बिन, फिब्रिनोजन, विटामिन के, तो विटामिन के को एंटागनाइज करेंगे। ओरल एंटीकोएगुलेंट कैसे काम करते हैं, एंटागनाइज करते हैं विटामिन के को। विटामिन के आपको पता ही है ब्लड की क्लोटिंग में हेल्प करता है ना, क्लोटिंग में हेल्प करता है, दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर को एक्टिवेट कराता है, दो सात नौ दस क्लोटिंग फैक्टर के एक्टिवेशन के लिए रिक्वायर्ड होता है विटामिन के, ब्लड की क्लोटिंग में हेल्प करता है, क्लोटिंग कराता है, किसी डेफिशिएंसी से हेमरेज हो जाता है, डिफेक्टिव ब्लड क्लोटिंग हो जाता है विटामिन के की डेफिशिएंसी से, है ना। तो देखिए ओरल एंटीकोएगुलेंट क्या करते हैं, इसको एंटागनाइज करते हैं ब्लड के, क्योंकि ये एंटीकोएगुलेंट है ना, तो इन्हें तो अपोजिट काम करना है, तो इसको अपोजिट हो जाएगा, तो क्या करेंगे, विटामिन के जो है इसके एक्शन को एंटागनाइज कर रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है drug which is contraindicated for the patient as the risk of Reye syndrome. कौन सी ड्रग है जिन पेश किसी पेशेंट्स में राई सिंड्रोम का रिस्क है ना, जो चिल्ड्रंस होते हैं ना जिनमें वायरल इन्फेक्शन होता है, तो उनमें एस्प्रिन नहीं देते। क्यों? क्योंकि राई सिंड्रोम करा देती है। तो ये आपकी होती है एस्प्रिन। एस्प्रिन जो, जो है राई सिंड्रोम में जिसका रिस्क है तो उसमें एस्प्रिन नहीं देनी, बिल्कुल भी नहीं देनी, क्योंकि राई सिंड्रोम कोज करा देती है एस्प्रिन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है licence for the manufacture of drug are issued by. Drug के मैन्युफैक्चरिंग के लिए लाइसेंस को कौन इशू करता है? देखिए director of industry, health minister, government of India या स्टेट ड्रग लाइसेंसिंग अथॉरिटी या drug inspector of the area. Okay, तो अब इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। तो ये क्वेश्चन पेपर हमारा हो गया। ओके, एक क्वेश्चन पेपर और देख लिया हमने, क्योंकि इसमें फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन ही आते थे। अभी जो पैटर्न चेंज हुआ है, बट पहले जो पैटर्न था ये फोर्टी फोर्टी क्वेश्चन का ही था, फार्मेसी के फोर्टी क्वेश्चन है ना। तो इसमें जो है अभी एक पेपर हो रहा है और उसके बाद एक पेपर हो रहा है, ठीक है। तो ये भी मैं, मैं वैसे मैंने चैनल पे अपलोड करे हुए हैं paper, previous year question paper of pharmacy के नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें महाराष्ट्र के पेपर देखना। ओके, चार से पांच पेपर है, तो ये अभी मैं आपको चैनल पे सोल्व भी करा दे, करा, करा दे रही हूँ एक्सप्लेनेशन के साथ में। ओके, तो देखिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.